नमस्कार, Sansar Green में आपका स्वागत है। हम पेड़ पौधे, जाति धर्म, भाषा की तमाम विविधताओं के बावजूद एक विश्व और एक ही हरी भरी धरती का हिस्सा हैं। Sansar Green की वीडियोस भी ऐसी ही विविधतापूर्ण होती हैं। हमारे कई दर्शक Navratri में गेहूँ के जवारे, जई या जयंती उगाने की विधि जानना चाहते हैं। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि नौ दिन में आपकी जयंती कैसे लहलहा उठेगी। आखिर हम तमाम तरह के फूल, पौधे, पेड़ उगाना सिखा रहे हैं तो ये कैसे छोड़ सकते हैं। हम सब कुछ डिटेल में बताएं उससे पहले चाहेंगे कि नए दर्शक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो अलर्ट्स के लिए बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। Navratri में घट स्थापना या कलश पूजन लगभग सभी लोग करते हैं और इस कलश के नीचे साबुत अनाज उगाने की परंपरा है। स्थान के अनुसार ये अनाज बदलते हैं, कहीं गेहूं, कहीं धान, तो कहीं जौ या जई के जवारे या जयंती उगाई जाती है। हमारा मानना है कि जयंती जितनी अच्छी उगती है उतना ही शुभ फल देती है। जयंती के अच्छे नहीं उगने से लोग दुखी हो जाते हैं और इसे अशुभ भी मानते हैं। अगर आप जयंती उगाने की वैज्ञानिक पद्धति समझ जाएं तो आपकी जयंती सबसे बेहतर उगेगी। शुभ अशुभ फल हम नहीं जानते, पर जयंती जरूर अच्छी उगेगी। इसके लिए आपको कुछ जरूरी बातों का ध्यान रखना होगा और उसमें सबसे जरूरी चीज है बीज। जो भी अनाज आप बीज के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, चाहे धान, गेहूं या जौ, वह नया, साबुत, साफ सुथरा यानी कि कीट रहित होना चाहिए। अगर इन दानों में कीड़े लगे हुए हैं तो वो बिल्कुल नहीं उगेंगे या दो चार दाने उगेंगे। ऐसी जयंती भला किसे चाहिए। जो दूसरी सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है मिट्टी। बिना घास फूस या कचरे वाली साफ सुथरी मिट्टी का प्रयोग कीजिए। इस मिट्टी में गोबर मिलाई जाती है। गोबर मिलाने के पीछे वैज्ञानिक तर्क यह है कि गोबर सबसे बढ़िया जैविक खाद है जो बीजों के उगने और नन्हे पौधों के ग्रोथ में सहायक है। हमारी पूजा में गाय के गोबर को सबसे शुद्ध माना जाता है, तो इस गोबर का ही प्रयोग कीजिए।
अगर गोबर उपलब्ध नहीं है तो आप काउ डंग मैन्योर या गोबर की खाद का इस्तेमाल कर सकते हैं। बराबर मात्रा में मिट्टी, गोबर की खाद और साबुत अनाज को मिलाइए और उसे प्लेट या तस्तरी में रखिए। साबुत अनाज को या जो गेहूँ के जवारे आपको उगाने हैं उन्हें पहले धोया जाता है। बेहतर होगा आप दो तीन घंटे के लिए उन्हें पानी में भिगो दें, उसके बाद मिट्टी में मिक्स करें और फिर प्लेट में रखें। तीसरी चीज़ थाली, परात या प्लेट जिसमें हम कलश को रखते हैं या स्थापित करते हैं। लोग सोने, चांदी, पीतल या मिट्टी की प्लेट या तस्तरी का इस्तेमाल करते हैं। शास्त्रों में मिट्टी के बर्तन के प्रयोग को प्राथमिकता दी गई है। आप यथासंभव मिट्टी की ही प्लेट या तस्तरी का प्रयोग कीजिए। यदि उपलब्ध नहीं है तो फिर आप केले के पत्ते पर मिट्टी रख सकते हैं। ऐसा करने से बर्तन में वाटर लॉगिंग नहीं होती है और बीज खराब नहीं होते हैं। मेटल के प्लेट से एक्स्ट्रा पानी बाहर नहीं जाएगा, जबकि मिट्टी के प्लेट में से एक्स्ट्रा पानी रिस के बाहर निकल आता है। चौथी इंपॉर्टेंट चीज कलश है। कलश कम महत्वपूर्ण नहीं है। लोग सोने, चांदी, पीतल, तांबे या मिट्टी के भी कलश प्रयोग करते हैं। मिट्टी का कलश ही सर्वोत्तम होता है। वैज्ञानिक कारण यह है कि जब आप बीज वाली मिट्टी के बीचों बीच मिट्टी का पानी भरा हुआ कलश रखते हैं तो उनके पोर्स या छोटे होल्स में से रिस कर पानी हमेशा मिट्टी तक जाता है, जिससे 24 आवर्स नमी बनी रहती है और बीज जल्दी उग जाते हैं। आप थोड़े बड़े आकार के कलश का प्रयोग कीजिए, जिससे कि पानी नौ दिन तक लगातार मिट्टी को मिलता रहे। इस्तेमाल से पहले कलश को चेक कर लें कि कहीं से टूटा हुआ ना हो, पानी ज़्यादा रिस ना जाए। अंत में जब आप कलश रखते हैं या कलश की स्थापना करते हैं तो सुबह शाम उसकी पूजा भी करते हैं। हर पूजा के समय यानी कि सुबह और शाम कलश या कलश के नीचे की मिट्टी पर भी थोड़ा जलार्पण जरूर करें। इससे बीज या पौधे को सुबह शाम पानी मिल जाएगा और चूंकि आपने मिट्टी का प्रयोग किया है तो एक्स्ट्रा पानी बाहर भी निकल आएगा, वाटर लॉगिंग नहीं होगी और 100% जवारे उगेंगे। ना सिर्फ उगेंगे, नौ दिन में इनकी ग्रोथ इतनी ज़्यादा हो जाएगी कि ये झुकने भी लगेंगे। पूरी श्रद्धा के साथ पूजा कीजिए और थोड़ी वैज्ञानिक विधि अपनाइए तो आपके जवारे बेस्ट होंगे। हाँ, हमारी वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। आपके कमेंट्स का हमें इंतज़ार रहता है। आपके यहाँ और आपके अपनों के यहाँ भी इस नवरात्रि खूब अच्छे जवारे उगे, ऐसी हमारी कामना है। हैप्पी Navratri.
भोर भई दिन चढ़ गया मेरी अम्बे, भोर भई दिन चढ़ गया मेरी अम्बे, हो रही जय जयकार मंदिर विच आ।